हेलो फ्रेंड, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं escipra 20 mg tablet का। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इस टैबलेट के क्या बेनिफिट हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, क्या इसके प्रिकॉशन हैं। दोस्तों इस टैबलेट को किस मरीज़ को देना चाहिए, किसे नहीं देना चाहिए, और दोस्तों इसकी एमआरपी, दोस्तों इस मेडिसिन से रिलेटेड सारी जानकारी दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपने मेरे इस चैनल medicine guru को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों escipra 20 mg tablet की हम कंपोजिशन की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें ये एक ही कंपोजिशन है, Escitalopram, जो कि दोस्तों 20 mg है। और दोस्तों इसकी हम प्राइस की बात करें तो ये मार्केट में आपको 10 टैबलेट की स्ट्रिप एक सौ चालीस रुपये में बड़ी आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। दोस्तों क्या होता है, रेट घटते बढ़ते रहते हैं। और दोस्तों अब हम आते हैं इसकी कंपनी की तरफ। दोस्तों इसे आइकन, आइकन लाइफ साइंस द्वारा बनाया गया है, जो कि बहुत अच्छी कंपनी है। अब हम आते हैं इसके यूज़ की तरफ। दोस्तों इसका यूज़ जैसे कि डिप्रेशन में, दोस्तों तनाव जैसी समस्या में इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जा, जाता है। और भी दोस्तों इसके अन्य यूज हैं, जैसे कि एंजाइटी डिसऑर्डर। दोस्तों एंजाइटी डिसऑर्डर में भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों एंजाइटी डिसऑर्डर एक मानसिक रोग है जिसमें रोगी को तेज तेज बेचैनी के साथ नकारात्मक विचार, चिंता और डर का अभाव होता है। जैसे कि अचानक से क्या होता है, हाथ कांपने लगता है, पसीना आने लगता है। दोस्तों ये एंजाइटी डिसऑर्डर में की बीमारी में ये लक्षण होते हैं। और दोस्तों इसके एक और यूज हैं, जैसे कि एंजाइटी panic Disorder. दोस्तों इसका इस्तेमाल panic Disorder में भी किया जाता है। दोस्तों यह एक ऐसी समस्या है जिसमें पीड़ित को हर वक्त किसी खतरे का अनुभव होता है, जबकि असल में कोई खतरा नहीं होता है दोस्तों। और panic Disorder में दोस्तों रो, रोगी को ऐसा लगता है कि अब उसे सब धोखा दे रहे हैं, ऐसा उसका कोई अपना नहीं है। इस, इस और दोस्तों इस स्थिति को में panic Disorder होता है। दोस्तों panic Disorder में ऐसी इस प्रकार की स्थिति होने लगती है। दोस्तों ये सारे मैंने इस टैबलेट के यूज़ बता दिए हैं। अब हम आते हैं साइड इफ़ेक्ट की तरफ। दोस्तों इस टैबलेट के लेने के बाद आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि मतली या उल्टी आना, दस्त, सिर दर्द, पेट दर्द या थकान जैसी अगर दोस्तों इनमें से कोई भी समस्या आपको आती है तो इस टैबलेट को लेना बंद करें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। और दोस्तों इसकी प्रिकॉशन की बात करते हैं, किसे इस टैबलेट का इस्तेमाल करना चाहिए, किसे नहीं करना चाहिए। दोस्तों जो हृदय रोग हो, लीवर रोग हो, गुर्दे की बीमारी हो, जिसे कैल्शियम की कमी हो, पोटेशियम की कमी हो, तो उस मरीज़ को इस टैबलेट का इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर कर लें। तो दोस्तों कोई भी मेडिसिन का इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। हमारा उद्देश्य सिर्फ दोस्तों मेडिसिन की जानकारी देना है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे इस चैनल medicine guru को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। और दोस्तों मैं मेडिसिन से रिलेटेड इसी प्रकार की वीडियो में लेकर आता रहता हूं। अगर दोस्तों आप चाहते हो किसी भी वीडियो की जानकारी लेना तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद।